भुखे मर जाना अच्छा है पर पडोसीयो से भूल कर भी न मांगना ये चीजें, वरना जीवन भर कंगाल बनकर जीना पड़ेगा। हमें अपनी जिंदगी में कई चीजें हम अपनी जान पहचान के लोगों से लेते हैं। इनमें रिश्तेदार, दोस्त आदि शामिल हैं। अनजाने में ही कई बार हम ऐसी चीजें घर ले आते हैं जो हमारे लिए बड़ी परेशानी का सबब बन सकती हैं। ये बात जानकर आप चौंक सकते हैं कि दरअसल vastu Shastra के मुताबिक कई ऐसी चीजें हैं जिन्हें दान में या फिर बिना पैसे दिए अगर किसी से ले लिया जाए तो इसकी वजह से घर की सुख समृद्धि जा सकती है और ये चीजें आपको कुछ ही वक्त में कंगाल भी बना सकती है। इन चीजों का नकारात्मक असर बड़ी परेशानियां पैदा कर सकता है। आखिर ऐसी कौन सी चीज है जिन्हें बिना पैसे चुकाए नहीं लेना चाहिए। नंबर एक, दही। दही जमाने के लिए कई बार हम अपने पड़ोसी से थोड़ा सा दही उधार ले आते हैं और उसी से घर में दही जमाते हैं, परंतु ऐसा करने से घर में तनाव और अशांति का माहौल पैदा हो सकता है। vastu Shastra के अनुसार दही भी एक ऐसा पदार्थ है जिसे किसी से बिना पैसों के लेना या देना नहीं चाहिए। अक्सर इससे पैसों की बर्बादी शुरू हो जाती है, इसलिए भूलकर भी किसी को बिना पैसों के दही ना तो लेना चाहिए नहीं देना चाहिए। नंबर दो, नमक। कई बार घर में नमक खत्म हो जाता है, ऐसे में इसके लिए हम पड़ोसियों का रुख कर लेते हैं, लेकिन ऐसा करना बड़ा संकट ला सकता है। vastu Shastra में बताया गया है कि यदि आपके घर में नमक खत्म हो जाए तो भूल कर भी इसे बिना पैसे के किसी को ना तो देना चाहिए और ना ही किसी से लेना चाहिए। ज्योतिषी शास्त्र में शनि देव के साथ नमक का संबंध बताया गया है। अगर नमक का दान किया जाता है तो इससे शनि देव नाराज हो सकते हैं। बिना पैसे के नमक का लेन देन करना रोग और दोष को बुलावा देता है। ऐसा करने से आप कर्ज में भी डूब सकते हैं। नंबर तीन, माचिस। माचिस किसी से बिना पैसे के ना तो लेना चाहिए और ना ही देना चाहिए, क्योंकि माचिस का संबंध सीधे तौर पर अग्नि से माना जाता है। vastu Shastra के अनुसार ऐसा करने से घर के लोगों के गुस्सा और विवाद बढ़ सकता है, घर की शांति भंग हो सकती है। इसके अलावा अन्य तरह की परेशानियां भी आ सकती हैं। नंबर चार, काला तिल। बिना पैसों के ना तो किसी को काला तिल देना चाहिए और ना ही किसी से लेना चाहिए। vastu Shastra में उल्लेखित है कि ऐसा करना जीवन में संकट ला सकता है। ज्योतिषी शास्त्र के अनुसार काले तिल का संबंध राहु केतु के साथ साथ शनि ग्रह से भी माना गया है। बिना पैसों के काला तिल लेने या देने से जीवन में अनावश्यक खर्चों का झेलना पड़ता है। ऐसा शनिवार के दिन तो कतई नहीं करना चाहिए। नंबर पाँच, रुमाल। किसी व्यक्ति के बिना पैसों के रुमाल न तो लेना चाहिए न ही देना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से घर में लड़ाई झगड़े बढ़ सकते हैं और जीवन में अनेक तरह की परेशानियां आने लगती हैं। vastu Shastra के अनुसार रुमाल किसी को उपहार में भी नहीं देना चाहिए। ऐसा करने से उस रिश्ते में दूरियां बढ़ सकती हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।